Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra. दोस्तों आज का वीडियो हाईली हाईली स्पेशल है। ना कुछ खाना ना लगाना और चेहरे का ग्लो इतना बढ़ जाएगा, चमक इतनी बढ़ जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, चेहरे पर चमक लाना कौन नहीं चाहता है। You know, आपके अगर चेहरे पर चमक है, ग्लो है, तो चाहे कलर आपका कैसा भी हो, चाहे सांवला हो, गोरा हो या काला हो, आपकी चमक आपकी पर्सनालिटी में चार चांद लगा देती है। जी हाँ, स्किन पर अगर एक ग्लो है तो आप खूबसूरत दिखते हो, अट्रैक्टिव दिखते हो और चेहरे पर चमक लाना कौन नहीं चाहता भाई, चाहे टीनेजर्स हो, लेडीज़ हो, जेंट्स हो, सभी चाहते हैं कि चेहरे का ग्लो जो है वो बरकरार रहे, स्किन हमेशा ग्लो करती रहे। तो आज कुछ ऐसे ही हैक्स, कुछ ऐसे ही ट्रिक्स share करने वाली हूँ आपके साथ, जिससे आप अपने चेहरे के ग्लो को 10 गुना 20 गुना बढ़ा सकते हो। बहुत ही सिंपल फेशियल exercises share करने वाली हूँ जिसमें आपका कोई भी खर्चा नहीं है, सिर्फ 5-10 मिनट का टाइम लगेगा दिन में और आपका चेहरा हमेशा चमकता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो के नीचे लाइक का, थम्सअप का बटन है उसे ज़रूर हिट कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को और इसे share कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे मिलता है ढेर सारा सपोर्ट, ढेर सारी इंस्पिरेशन। एंड अगर आपने ऑलरेडी लाइक कर दिया है वीडियो को तो आपको मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। वेल, चेहरे पर ग्लो लाने के लिए, चमक लाने के लिए जो सबसे पहली चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है ब्लड सर्कुलेशन। हमारी बॉडी में जहाँ भी ब्लड सर्कुलेशन होता है ना, वो पार्ट अच्छे से काम करना शुरू कर देता है। तो फेस पर भी ब्लड सर्कुलेशन की ज़रूरत है, उसकी वजह से हमारे चेहरे पर चमक आएगी, पिंकीनेस आएगी, ग्लो आएगा। तो इस चमक को लाने के लिए, इस ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने के लिए कुछ ऐसी ही फेशियल exercises मैं share कर रही हूँ। तो सबसे पहली जो फेशियल एक्सरसाइज है वो है थपकी। अगर आप चेहरे पर थपकी देंगे तो आपकी स्किन की जो डीपेस्ट लेयर है वहाँ तक ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे आपके चेहरे पर आती है चमक। तो थपकी तीन तरह से देनी है अपने फेस पर। हर तरह की जो भी फेशियल एक्सरसाइज मैं आपको बता रही हूँ वो एक एक मिनट के लिए करनी है। तो सबसे पहले तो सिंपल वाली थपकी हम करेंगे इस तरीके से। आप करके देखिएगा, आपको ऐसा लगेगा कि चेहरे पर ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और आपको फील होगा आपकी स्किन में ब्लड दौड़ता हुआ। तो ये एक मिनट के लिए इस तरह से सिंपल वाली थपकी देनी है आपको। बहुत रिलैक्सिंग है। अगर चेहरा थका हुआ है या फिर you know आपका स्किन बहुत ही डल लग रहा है, आपको पार्टी पर जाना है, तो आप इस तरीके से थपकी दीजिएगा, आपकी स्किन का ग्लो एकदम से बढ़ने लग जाएगा। ये देखिए, एक मिनट के लिए इस तरह से हल्की हल्की थपकी देनी है, मारना नहीं है अपने आप को, बस हल्का हल्का स्टिमुलेशन देना है।
और इससे ब्लड सर्कुलेशन आपका बढ़ने लगेगा। तो ये हुई फर्स्ट थपकी। सेकंड वाली जो थपकी है वो है आपकी फिंगर्स से। अभी हमने सारी फिंगर्स को इकट्ठे करके की थी, अब इस तरीके से थपकी देंगे। इससे भी बहुत इफेक्ट पड़ता है आपके ब्लड सर्कुलेशन में और आपका चेहरा चमकने लगता है। आप हफ्ता करके देखिए इसको, आपके चेहरे का ग्लो ना बढ़े तो आप मुझे कुछ भी कह सकते हैं आके कि पूजा आपने सही नहीं बताया। डेफिनेटली आपके चेहरे की चमक बढ़ेगी, ग्लो बढ़ेगा और आप बहुत ज़्यादा यंग फील करने लगोगे। अगर आपकी स्किन सैग करने लगी है तो वो सैगिंग भी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। बात नहीं करनी है ये करते हुए, मुझे बताना है आपको, इंस्ट्रक्ट करना है कैसे करना है, इसलिए मैं आपके साथ बात कर रही हूँ, लेकिन ये काम करते हुए आपको बिल्कुल बात नहीं करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से फिंगर थपकी बोलते हैं इसको। तो ये वाली थपकी आपको देनी है एक मिनट के लिए। जो भी exercises मैं आपको बता रही हूँ डेली करनी है, जब भी टाइम मिले तब कर सकते हो, खाना खाने से पहले कर सकते हो, बाद में कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि खाना खाने के बाद नहीं करनी है। फेशियल एक्सरसाइज आप कभी भी कर सकते हो, ठीक है। तो एक मिनट की ये थपकी हो गई। देन आती है पिंचिंग। पिंचिंग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके चेहरे में बिल्कुल भी ब्लड सर्कुलेशन नहीं है और you know आपका चेहरा अंदर को धंसता जा रहा है, बहुत ही डल होता जा रहा है फेस, तो पिंचिंग बहुत बहुत अच्छी होती है। पिंचिंग आपकी सारी मसल्स को एक्टिवेट करती है और ब्लड सर्कुलेशन को तेज करती है, जिससे आता है आपके चेहरे पर खूब सारा ग्लो। तो चलिए पिंचिंग कैसे करनी है, आपको ये दो फिंगर्स लेनी है इस तरीके से और अंगूठा लेना है, ऐसे ऐसे पिंचिंग करनी है आपको, और जितना फास्ट कर सकते हैं उतना अच्छा होगा। तो इस तरीके से पिंचिंग करनी है। ये भी आपको एक मिनट के लिए करनी है और इससे बहुत फ़र्क पड़ता है आपकी स्किन की अपीयरेंस में, ग्लो में। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है ये पिंचिंग। बढ़ती उम्र के साथ क्या होता है कि आपके जो गाल है ना वो नीचे को ढिलकने लगते हैं, उसमें you know सैगीनेस आने लगती है, यहाँ से भी आपकी स्किन जो है वो सैग करने लगती है। तो उसके लिए आपको कुछ ब्रीदिंग exercises हैं वो करनी है। फर्स्ट ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, आपको मुंह में हवा भरनी है और हवा को एक साइड से दूसरे साइड में ट्रांसफ़र करना है, लाइक दिस। मैं करके आपको बताती हूँ। ये भी आपको एक ही मिनट के लिए करनी है।
इस तरीके से आपको करना है। ऐसा तीन चार बार करेंगे तो एक मिनट आपका हो जाएगा। और ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है आपके गालों की जो ग्लो है ना उसको बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है ये, मुंह में हवा भरना और उसको एक तरफ से दूसरी तरफ शिफ्ट करना। नेक्स्ट एक्सरसाइज है मुंह में हवा भर के आपको लिप के ऊपर इस तरह से फिंगर करनी है, यानी कि लॉक करना है उसको। वो भी मैं आपको करके बता देती हूँ। वो भी एक मिनट के लिए करनी है, लेकिन एक मिनट के लिए अगर एक बार में नहीं कर पाते हो तो दो तीन बार you know करोगे तो एक मिनट हो जाएगा आपका। कैसे करनी है देख लीजिए। आप जब करेंगे तो आपको यहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन फील होगा बहुत ज़्यादा और स्किन ऐसे लगेगी जैसे खिंच रही है, टाइट हो रही है। तो ये गालों में उभार लाने के लिए और ग्लो लाने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। ऐसे एक बार मैंने आपको करके दिखाया है, वैसे ही आपको तीन चार बार करनी है तो एक मिनट आपका कंप्लीट हो जाएगा। देन नेक्स्ट एक्सरसाइज है आपकी आंखों के लिए। अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे होते जा रहे हैं या आंखें अंदर धंसती जा रही हैं तो आप ये इस तरीके से अपनी हथेलियों को वार्म कीजिए और उसके बाद अपनी आंखों पर रखिए इस तरीके से। ये तीन चार बार करनी है आपको। इससे आपकी आंखों की जो देखने की शक्ति है वो भी बढ़ती है, डार्क सर्कल्स रिड्यूस होते हैं और इस एरिया में ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है, आंखों की चमक भी बढ़ती है। और अगर आंखें भी चमकीली हैं, चमकदार हैं, तो ये भी आपके you know चेहरे की खूबसूरती को तो बढ़ाती ही हैं। तो इस तरीके से आपको करनी है। जब भी टाइम मिले तब कर लीजिएगा, इसका कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है। देन नेक्स्ट है आईब्रो स्ट्रेचिंग। आईब्रो को जब हम स्ट्रेच करते हैं तो ये चीज़ आपकी जो अंदर धंसने लगी है ना, वो you know उसमें उभार आता है। तो इस तरीके से आप आईब्रो स्ट्रेचिंग करेंगे, इससे आपकी आंखें जो हैं वो अंदर नहीं धंसेंगी और डार्क सर्कल्स में भी आपको आराम मिलेगा। ये देखिए इस तरह से, इस तरीके से आपको पंद्रह से बीस सेकंड्स के लिए करना है। बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है, इससे माथे पर भी wrinkles नहीं आते हैं। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है ये भी, ठीक है। और माथे की चमक और आंखों की चमक बढ़ाने के लिए और फेस पर you know blood circulation बढ़ाने के लिए भस्त्रिका प्राणायाम भी बहुत बहुत अच्छा होता है। वो कैसे करना है मैं आपको करके बता देती हूँ। आपको अपनी सारी फिंगर्स इस तरह से अपने आंखों पर रखनी है और ये जो आपके अंगूठे हैं इनको आपने कानों पर रखना है और हमिंग साउंड क्रिएट करना है अपने मुंह से, जैसे भंवरा गुनगुन करता है, हमिंग साउंड क्रिएट करता है, वैसे करना है। मैं आपको करके बता देती हूँ।
इससे आपको पूरे चेहरे पर वाइब्रेशंस फील होंगी, ऐसे लगेगा जैसे कुछ वाइब्रेटिंग थिंग आपने कोई मशीन लगाई हुई है और ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ता है। आपके माथे की चमक बढ़ती है, आंखों की चमक बढ़ती है इससे और गालों की चमक भी बढ़ती है। तो भस्त्रिका प्राणायाम आपके चेहरे की चमक को तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ आपके दिमाग की टेंशन और डिप्रेशन को दूर करता है। और दिमाग अगर आपका कूल है तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके चेहरे पर वो कूलनेस साफ दिखाई देती है। साथ ही साथ भस्त्रिका प्राणायाम आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड को एक्टिवेट करता है, यानी कि जो आपकी एंडोक्राइन सिस्टम की जो मेन ग्लैंड है, जो सारे ग्लैंड्स को you know पोषण देती है, उनको स्टिमुलेट करती है, तो वो स्टिमुलेट होती है, जिससे कि आपके पूरे बॉडी के फंक्शंस जो हैं वो सही तरीके से चलते हैं। और अगर पूरी बॉडी सही चल रही है, सारे ऑर्गन सही चल रहे हैं, तो अपने आप आपके फेस पर ग्लो आता है। तो ये भी बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो ग्लोइंग पॉइंट है ना, वो है आपके अंगूठे में। सुजोक थेरेपी के अकॉर्डिंग ये जो आपके थंब का जो ऊपरी हिस्सा होता है ना, जो फर्स्ट जॉइंट तक का हिस्सा होता है, वो आपका फेस है। तो अगर हम इसकी यहाँ पर ऐसे मसाज देंगे ना, तो आपके फेस की मसाज हो रही है इससे और आपके फेस पर नेचुरल ग्लो आता है। नॉर्मली अपने फेस पर खुद मसाज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन अगर आप थम्स को स्टिमुलेट करते हो तो इसका असर भी दुगना पड़ता है आपके फेस पर, नेचुरल ग्लो लेकर के आता है ये आपके फेस पर। तो इस तरीके से थम्स को आपने इस तरह से स्टिमुलेट करना है और बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है ये भी फेस पर ग्लो लाने की। हार्डली पाँच से छः मिनट लगेंगे आपके दिन में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन एक नेचुरल चमक आपके चेहरे पर आ जाएगी। अगली जो लास्ट एक्सरसाइज मैं आपको बता रही हूँ वो आपके लिप्स के लिए। लिप्स की सैगिंग होनी शुरू हो जाती है जैसे ही आप थर्टी की एज क्रॉस करते हो, तो लिप्स को सैग होने से बचाने के लिए आपको बनाना है पाउट पोज लाइक दिस. वैसे तो ये लास्ट थी, लेकिन मुझे पता है आप में से कई लोगों की डबल चिन होगी और वो क्वेश्चन मेरे पास ज़रूर आएगा कि डबल चिन के लिए भी कुछ बताओ। तो डबल चिन के लिए जो बेस्ट एक्सरसाइज है वो है कि आपको सीलिंग को किस करने वाला पोज बनाना है। इससे बहुत ही जल्दी आपकी डबल चिन की प्रॉब्लम दूर होती है। या फिर आप भुजंगासन कीजिए डेली बेसिस पर। भुजंगासन मैंने ऑलरेडी उस पर एक वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। The ceiling pose is very very good. Like आपको ऐसे करना है, ऊपर ऐसे अपना सिर उठाना है और सीलिंग की तरफ, छत की तरफ देखना है और उसे किस करने की इस तरीके से पोजीशन बनानी है। इससे आपकी डबल चिन की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी।
ये भी आपको तकरीबन 15 से 20 बार करनी है। तो ये टोटल एक्सरसाइज में हार्डली आपको पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा। डेली सोते हुए कर सकते हो, सुबह उठते ही कर सकते हो, जब भी आपको बीच में टाइम मिले, टीवी देखते हुए कर सकते हो। तो एक्स्ट्रा टाइम निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बैठे हो, गपशप कर रहे हो या टीवी देख रहे हो तो भी आप ये exercises कर सकते हो और अपने चेहरे के ग्लो को बढ़ा सकते हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा, आपके काम का होगा। तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए अगर अभी तक नहीं दबाया है तो, और इस वीडियो को भर भर के share कर दीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो भाई सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। सब्सक्राइब का रेड बटन है नीचे, उसे दबा के ग्रे कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा क्योंकि उसी से आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूँगी। तो आज के लिए इतना ही, लेकिन कल फिर मिलूंगी आपसे एक अच्छे से हेल्थ टिप या किसी ब्यूटी video के साथ। तब तक के लिए क्या करना है, take good care of yourself, stay healthy, stay happy, stay beautiful. Bye bye.